Good afternoon to all of you. तो दोस्तों अभी हम पढ़ेंगे 29 नवंबर 2021 के current affairs. ये current affairs इसी तरह से हम डिस्कस करते रहेंगे आपके साथ। तो आप इसको अगर टाइम है तो देख सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको लगा करके सिर्फ सुन सकते हैं, उससे भी आपको बहुत हेल्प होने वाली है आपकी जो current affairs है उसमें। क्योंकि current affairs का मतलब है कि जो डेली डेली काम होते हैं आप इसको सिर्फ सुनते जाएंगे तब भी आपकी दिमाग इस काबिल हर इंसान का होता है कि वो चीज़ें स्टोर करता रहता है। स्टोर होते होते ही चीज़ें हमें समझ में आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो जाती हैं। तो हमें इन इन चीज़ों को रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा से ज़्यादा। तो which state ranked first in recently announce state energy efficiency index 2020? तो कौन सी स्टेट को अनाउंस किया गया है फर्स्ट रैंक में जो वो क्या करिए एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स में? तो वो स्टेट का नाम है कर्नाटका। ओके, तो उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आता है हमारा। मेरे आंसर बोलने से पहले आप एक मिनट वीडियो को पॉज करके सुन सकते हैं, आराम सोच सकते हैं अपने दिमाग में कि इसका आंसर कौन सा हो सकता है। तो मे बी आप करेक्ट हों। आप अगर आप कितने करेक्ट आंसर मेरे आंसर देने से पहले बोल रहे हैं तो आप कमेंट में आकर के मुझे बता सकते हैं। इससे आपका पढ़ने में क्रेज़ बढ़ जाएगा, आपको भी पढ़ने में मज़ा आएगा और मैं आपका रिप्लाई करने की कोशिश हमेशा करूँगा। Which state just announce the Mukhyamantri Awas Bahu Adhikar Yojana? तो यहाँ पे स्टेट का नाम है मध्य प्रदेश। अगली है which country has agree to organise a task force for defence cooperation with India? तो कौन सी कंट्री है जो एग्री हो गई है कि वो क्या करेगी, टास्क फोर्स ऑर्गेनाइज करेगी डिफेंस कॉरपोरेशन के लिए इंडिया के साथ। तो उस कंट्री का नाम है इजराइल। ओके, अगली चीज़ थी हमारी, अगला क्वेश्चन है who topped the world reputation ranking 2021 which was recently released? तो बोल रहा है कि अब रेपुटेशन रैंकिंग जो 2021 की रिलीज़ करी गई है उसमें ये कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसने टॉप कर दिया है? तो आप कमेंट में मुझे आके बता सकते हैं कि आप कौन कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं, आपके कॉलेजेस कौन कौन सी यूनिवर्सिटी से रिकॉग्नाइज है बोर्ड्स। तो अभी जो यूनिवर्सिटी की मैं बात करने वाला हूँ वो यूनिवर्सिटी है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। तो अगर आप पढ़ने लिखने वाले स्टूडेंट हैं तो आपको इस यूनिवर्सिटी का नाम तो पक्का से मालूम होगा, अगर नहीं है तो आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं इसके बारे में। Which country has selected Alok Amitabh Dimri as its high commissioner? तो किसने, कौन सी कंट्री ने इनको सिलेक्ट कर लिया? तो उस कंट्री का नाम है ब्रुनेई। ठीक है, छोटी सी कंट्री। अच्छा, which country just open the world largest hydrogen fuel cell power plant? तो कौन सी कंट्री ने ये फ्यूल सेल हाइड्रोजन का ओपन कर लिया रिसेंटली? तो उसका आंसर है साउथ कोरिया। ओके, उसके बाद डॉक्टर माधवन माधवन आ रहे हैं और कृष्णन हु रिसेंटली डाइड, तो इनकी डेथ हो गई है। तो ये कौन, मतलब इनका काम क्या था? डॉक्टर तो थे बट किसके स्पेशलिस्ट थे? तो ये थे cancer specialist. Okay, which state administration has started that its statehood day would be celebrated on 18 July? तो कौन सी स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन ने ये डिसाइड किया कि अभी अपना स्टेटहुड एडमिनिस्ट्रेशन को सेलिब्रेट किया करेगी 18 जुलाई में, तो स्टेट का नाम है तमिलनाडु। Who recently launched, अब किसने रिसेंटली लॉन्च, तो किसने लॉन्च कर दिया है? समुद्रयान, ठीक है। तो समुद्रयान किसने लॉन्च किया अभी? तो उनका नाम है डॉक्टर जितेंद्र सिंह। उसके बाद अगला क्वेश्चन है who establish the, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन घसियारी कल्याण योजना इन देहरादून, तो उसका राइट आंसर है आपका अमित शाह। अमित शाह जी जो अभी हमारे होम मिनिस्टर हैं। When did world conservation day take place, तो वर्ल्ड का कंजर्वेशन डे टेक प्लेस कब होता है? तो थर्टी अक्टूबर को होता है। Which state recently received India's largest aromatic garden, तो ये कौन सी स्टेट है? वो उत्तराखंड है हमारी। अगला क्वेश्चन है which city received the honour for having the finest public transportation system, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे अच्छा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम किसका है? तो कौन सी सिटी का है? तो सूरत का है। तो ये हमें वैसे भी पता होना चाहिए कि हमारे इंडिया में वो कौन सी सिटी है जिसका ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम। ओके, अगला था हमारा cricketer Alan Davidson died latterly, who was where was he from, तो वो कहाँ से थे? तो वो थे ऑस्ट्रेलिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है who of the following has been appointed as the governor of Reserve Bank of India for the three years term beginning ten December, तो 10 दिसंबर को 2021 को किसको अपॉइंट होने, कौन अपॉइंट होने वाला हमारे रिजर्व बैंक का गवर्नर? तो इसका आंसर है हमारा शक्तिकांता दास। ओके, तो अभी ये हमारे क्वेश्चंस ख़त्म होते हैं। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं और अपनी current affairs पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि पढ़ाई है जो हमें बेटर बनाती है। Okay, thank you.